हुशित कना गुरी राज का सानी हुश्टिया पद उशिच पेशिंच के माँ गपुतरान कन गयते हुटी बलूची हमाँ सौते हवाले हुशिच अबेद माँच की गोशिगता के लाती में खासी मेहमान अद केगां ये पद मीरपूर खासा ची अद केगां अस्ती मैं प्रोग्राम है दा वश्च कनगा और उम्मीद कने के शमरा दूस्त भी सोशल कार वा बाज बयागे बले मैं एक नौजवान निश्टागाशना सोशल चीच कार को था माँ जरूर जोस्त कना वली किस्ती वाजय नामी मुहमद हारून खत्री वाजय नामी वाजय व एक नबे मैं आटकार में एक उन्हेह आएखिए उसकेने के आई चाहँ आपने बारे में बताएं कर आएं किया क्या व्यूदा है है अच्छा सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया आदा करूंगा ठीक है वश जो है नियूस का वश चैनल का जो के मुखतली जो है लैंग्विजीज बोले जाती है पाकिस्तान में जिसमें बलोची है सिंदी है सराइगी है यह गुल रिस्ते की तरह है यह लैंग्विजीज की कलर है हमारी जबानों के कलर है सिंदी भी बोली जाती है बलोची भी बोली जाती है सारी जबान है खुबसूरत है और बलोची जबान का एक बहतरी चैनल है जो के यहां पे जो है मुखतली लोगों को परमोट करते हैं आप लोग जो के आईटी से तालुक होता है सोशल वरक और दुसरा है बाहिए सच्छल वरकिंग क है लोग वह जहां में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के सच्छल वरकिंग के मेर्पो खस में हमारी एक और गल्जय्शन चल रिए फांड़ेशन चल रही है Social Development Foundation जिसके जो है बानी है अलताव गालिफ साथ मैं as a advisory जो है रोल पिले कर रहा हूँ वहाँ पे जी जी अलताव गालिफ साथ हमारे शो में आये थे शो में आये थे और वो काम कर रहे हैं उनके साथ जो नोजवानों का जो है जो है नोजवान शामिले मीर पुखास की जो आइकोंज है मुक्तली जो एक्टिविटी से तालुक रखते है उन लोगों काफी महनत है Social Development Foundation जो के एक बहुत बड़ा कारवान बनता जा रहा है मीर पुखास में सबसे पहले तो हम वहाँ पे एक बिग इशू यह है मेर पुखास की और वहाँ पर यूनिवर्सटी नहीं है जो भी महitates आपके यहाँ पर आता है हाँ बिल हुख़ कल भी हमारे गैस असी आवाले से बात कर रहते हैं यूनिवर्सटी की महाँ पर अश्क्स धरुरत है नीड है जब कि एस्वाबाद में आप देखें कितनी युनिवस्टिय है मिर भुहान 16 लाग के आवाद ही लेकिन वहाँ पर युनिवस्टिय नीवस्टिय है लारकाना में युनिवस्टिय है, ऩng Megan toujours नीवस्टिय है हैदराबाद में यूनिवस्टीज हैं लेकिन मीरबुखाद में यूनिवस्टी नहीं है यूनिवस्टी की ये हैं कि हम अरबाबी एक्तिया से रिक्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि हम तो जबदस्ते नहीं कर सकते हैं जबदस्ते नहीं कर सकते हैं कि उनके पार पढ़ने के लिए किताबे नहीं है इस्टेशनेरीज नहीं है और उनका अवैरनेस देते हैं कि आप काम नहीं करें आपकी जो अमर अभी पढ़ने की है तो वह उनको जो मौटिवेट करते हैं तो बच्चों का शौक आप किस तरीके से देखते हैं जो बच्चों को जरुरत भी है पढ़ने की वह शौक भी रखते हैं उसके बावजूद कमी है एजुकेशन की वहाँ तो आप क्या फील करते हैं यह सब देगें जब आम वहाँ पर विजिट्स करते हैं तो जब हम उनको लिट्रिचर देते हैं बुक्स देते हैं पैंसिल देते हैं तो फॉरां से वह के हमें भी दें अंकल हम वहाँ पर अपने कैम्पिंग वगरा करते हैं तो यानि उनको पढ़ने का शोग है लेकिन मजबूरी है कि फाइनेंशली वह वीक है इस्टेशनिरीज नहीं खरी सकते ह फीसिस पे नहीं कर सकते हैं बुक्स नहीं परचेस कर सकते हैं या तो पहले वह अपने जो है गिजाई जो किलत है उनको दूर कर ले पहले तो जो है मामला भूग का है पहले बंदा अपनी भूग मिटायगा उसके बाद एजूकेशन की तरफ जायगा बलकुल दानिश आप कैसे हैं, ख Marktकρο शुकर चिकताई तानेशाओ आप क्या करते हैं, आपकी क्या मसरूफियात है मेरी मसरूफियात में hygiene से भी फ्री ओकर कुछ मेरे तालिमों तद्रीस से तालुके हमारे में निजी एक सेंटर हैं मेरा उसलिद्बी तालुके, उसमें भी मतलब कि मुक्तलिफ सेमिनार्ज वगरा भी करवाते हैं स्टूडेंट्स के लिए उनको पर्मोट करने के लिए उनको आगे लाने के लिए और यूथ के अवाले से भी और बहुत सारे मतलब कि सेमिनार्ज वगरा हम करवाते हैं मीर प्रखास में कि मतलब यूथ को किस तरह से डेवलब खिया जागा ूंद को किस तरह से आगे लेकर आया है आवैरनेस के प्रोग्राइम करते है जी हाँ ऑफो प्लक विल्कुल लेकर आवारनेस के प्रोग्र 46 में देग सब्सक्राइब शॉत की बैसा अट 가지 है बड़ी तादाथ थी स्टूडेंट्स की, तो उन्हें पढ़ने का इस हद तक शौक है कि वो दूसरे शहरों में जा जाकर पढ़ें, अगर यह हमारे मिरपुर खास में अगर होगी, तो उन्हें दूसरे शहर में जो उनका टाइम जाया और अगर जो डेड़ घंटा उन्हें पर आने में लग रहा, उनका टाइम बचेगा, वो अपनी पढ़ाई पर जाजा तबज्जा दे सकेंगा, तो हमारी रिक्वेस्ट है कि मिरपुर के इस फौरम से के मिरपुर खास में एक युनिवस्टी का कयाम, कि हम चाते हैं कि युनिवस्टी का कयाम मिरपुर खास में मिरपुर खास में, सिंद्ड इनवस्टी का एक चोटा सा मिरपुर खास में कैमपस है, मैंने वहां से पढ़गा, सिंद्ड इनवस्टी कैमपस, तो आपको भी ये मसले पेश आते हैं? हो गया यह सिंधी इनिवस्टी जाम शूर हो गया तो ऐसे शहरों में वो जाते हैं ताके वो वहाँ पर जा कर अपनी तालीम को आगे बढ़ा सकते। अच्छा लड़कों के लिए इतने कुर्बानी होती है कि सुबा उनको उठना है चार बजे फिर उसके बाद त्यार होना फिर उस पॉइंट के लिए इंतजार करना फिर वहां से डेड़ गंटा यहां पर आना फिर यहां से बढ़के वापस जाना तो उनकी जो पढ़ाई का डिस्ट्रबंस हो रहा है वो सारा जना चाहते हैं तो वह करीबी उन्यूरस्टी में वहां पर उनको एड्मिशन दिलवा कर उनकी बढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं चारून साब आप क्या कहते हैं जैसे कि बहुत सारे मसले हैं जो दानिश ने भी बैयान की खास दौर पर लड़कियों के लिए भी मसले हो जो है रोटरी जो है लेटरेसी पे जो है तालीम पे बहुत काम कर रही है और ऐसे इलाकों विजट्स कर रही है और ऐसे प्रोजेक्ट जो है रोटरी इंटरनेशन से लेकर आ रही है ताकि उन बच्चों तक जो है रसाई हो सके और उनको वो चीजे जो है फैसिलिटी दे सक हम और वो जो चीज़े हैं स्टेशनरीज हैं या प्रोजेक्ट हैं और दूसरे उनके लिए इस तरह के प्रोग्राम्स कंड़क की जाएं ताकि उनको तालीम के बारे में आगाही दी जाएं तालीम देखे बेसिकली एक जो है हत्यार है ठीकि किसी भी कौम का एक हत्यार होता है अगर किसी भी कौम को माशी तो पर इस्टेबल होना है और ज़र्दा स्टोंग होना है तो तालीम एक एहम रूल पिले करती है बलकुल तो मतलब तालीम के लिए जरूरी है कि एदारे हों, स्कूल्स हों, यूनिवर्सिटी हों, जो बच्चे के लिए भी सही हों और बाकी माबाब भी खुश हों कि हमारे अलाके में सारे सहलियात मौजूद हैं तो मतलब आप लोग अपनी मैनत कर रहे हैं, रोट्री कलब की तरफ से भी आप मैनत कर रहे हैं कि ये सारे सहलियात पूरी हों, अच्छा आप ने भी वहीं से पढ़ा है, मीरपुर खास से? मैंने मीटको खास से पड़ाय और कराची उनिवर्सटी से मैंने एमसीएस किया है जामिय कराची से यह से एमसी आई किया है इसके बाद मेंने वाड़ मेग कमिशन के लिए करके गॉर्णमेट जॉब दैन जो है इवनिंग में सारा टाइम अपने सोचल वरकिंग के रिए निकालता हुए और वहाँ पर ये देखते हैं ये भी है और मुटली जो है नोज़वान जो यहाँ पर आते रहते हैं वो भी देखते हैं कि अपने काम में कितना बीजी रहता हूँ क्योंकि मैं चार से पांच और्गाइजिशन से जो है मुंसलिक हूँ माशायला तो मतब आप मस्रूफ रहते हैं दिन बार मस्रूफ इतने प्रोग्राम्स होते हैं आए दिन कोई ना कोई इवेंट कोई ना कोई प्रोग्राम केरियर कॉंसिलिंग के आवाले से प्रोग्राम कर रहे हैं कभी कल्चर डेप कर रहे हैं कभी चोधागस का कर रहे हैं कभी भाई लेटरेसी का प्रोग्राम कर रहे हैं कभी जो है पॉलियो के हावाले से अवेरनेस देने जा रहे हैं तो तो इतने सारे प्रोग्राम साब देखते हैं जी यह सवाल हम कंटिन्यू करते हैं कॉलर है मारे साथ साबर कुरेशी मेर पुर्खास है असलामालेकूं अलेकूं, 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 साब्र साब्र कैसे हैं आप खेरिये सें माशालला जो इस मुकाम तक पहुचते हैं तो आपका भी बहुच शुक्रिया के इन शक्सियात को आप लोग ने बुला के एक प्रवाम को बाहिमत अश्चर बना दिया थैंक यू सुमाश सापिर कुरेशी साब हमें मेरपूर खास से कॉल करने के लिए जी आरुश साब आप जब सुनते हैं लोग आपकी तारीफे भी कर रहे होते हैं आपको होसला अफजाई भी दे रहे होते हैं तो कितनी इमत आ जाती ही काम करने में अश्चर तारीफ उस खुदा की जिसने जहां बनाया बेशना ये काम तारीफ के लिए नहीं होते हैं अपको एक दिली सकून मिलता है किसी का जब आपको एशास होगा और आपका भी दिल दुखता होगा कि यह तकलिफ में है तो क्योँ ना मैं इसकी तकलिफ में काम आँ तो यह कैसे खुशी होती है दिली सकून मिलता है एशास ना एशास जरूरी है आप के अंदर अगर एशास है कि मुझे इस बंदे के लिए करना है मुझे अपने से कमतर लोगों के लिए करना है तो आपको सुकून मिलता है अभी हम वहाँ पे जो है हर फ्राइडे को जो है हम जितनी हमारी एक हम जितना अफॉर्ड कर सकते हैं हर फ्राइडे के दिन हम जो है टू हंड्रेड जो है बॉक्सिस बनाते हैं और सीविल ऑस्पिटल मीरपो खाज में जो है डिस्टिब्यूट किये जाते हैं ये उन पैशांट्स को जो नीटी होते हैं गरीब और उनके साथ जो फैमली जाय भी होती है जो लोग बाहर बेटे होते हैं उनके पास जो ह एफोड जैते हैं और वो वो लेते हैं कितने दुआएं जिल से निकलती होंगे उन लोगों के जार से बात एक अच्छा काम करना और लोगों के काम आना ही जिन्दगी का नाम है बिलकुल अच्छा दाने जैसे के हारुन साब ने कहा कि प्रोग्राम्स होते हैं जालत तर याद हुआ है कि हम बहुत बीजी रहते हैं तो उन्हें बीजी तो हो रहते हैं लेकिन किस चीज में यहां तो सोने में सब तक की बात नहीं करा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ज्यादा दर सोते रहते हैं राद दिन सारा सो लिया राद सारा फोन अपना यूज कर लिया तो फिर पर दे रहे हैं काँ उस टाइम को उस टाइम की जो मिकदार है वो आप किसको कितनी दे रहे हैं आप फून में कितना यूज कर रहे हैं फून कितना यूज कर रहे हैं आप काम कितना कर रहे हैं तो वो सारी चीज़े हमें एक जगाद पर देखकर उसके बाद हमें यह कहना चाह काफी एक्टिव भी है लेकिन अगर उन्हें हम प्रमोट करें तो हम देखते हैं कई ऐसे प्रोग्राम करवाते हैं सेमिनार यूथ बहुत बढ़ चड़के उसमें हिस्सा लेती है काफी मिरपुर्खास के जो लड़कें नौजवान असल जो है वो बहुत मतलब के काम में आग काम है तो इस चीज़ को थोड़ा सा आवाइड करें आप अपने टाइम को मैनेज करें कि आप कहां पर कितना टाइम दे रहे हैं तो इन सारी चीज़ों को जब हम मैनेज करेंगे तो उसके बाद हमें पता लगएगा क्या हमारी जिंदगी का मकसद क्या है अच्छा ताने श ज्याइब को तो यूजुच किया जाए है अगर उस ज्यादा अपने करीब रख लें तो ओ झाथ नशा बन जाता है तो एक जचा बन जाता है कि ilsmail यूज नहीं किए बंदा परिशान है मोई यूज नहीं चल रहा इंटरनेट नहीं है परिशान है मैसेजश निआ हग होगे जैसे है तो यह सारी चीज़ है हमें अपने घर से भी दूर कर देती हैं हमें वह महूल ही डहता कि हम लोग बैठे हैं हमें बात कर हैं घर वालों से बात कर रही है था हम उनको जादा है एक प्रैटा होगा एक तस्वीर ले लिए अपलोड थी यह उनकी ऐम्यट हमने बैयन करदी अपने ISTJP jogos पुरपस उससे जादा और उनकी साथ बैठी हमेरे अम्म्य नहीं पता होती तो फोन का इस्तमाल अच्छा है काम कर रहे तो वो पिस्टे अशुछल मडिया पर दे देते हैं कि हमने यह इतनी नेकियां की यह इफ किया है फुँ कि यह किया है तो एक оctionsरा आक्टिवेस्ट के लिए जरूरी अबताना कि हमने यह है काम किया या यह काम नहीं किया इसकी जो है मर जए century citizen है है Adventus या उनका तो खेर उनका तो हम मकाबला नहीं कर सकते हैं हम तो बहुत छोटे हैं अधना से बंदे हैं ठीक है लेकिन यह है किसी ना किसी से हमने मोटिवेशन ली है तो इतना दिखाना किसी की सफ़ेद पोशी को जाहर नहीं करना उसकी सफ़ेद पोशी रखना कि उसके आप तस्वीरें खेच रहो एक जो है उसको सिलाई मशीन दे रहे और दस बंदस के साथ जो है तस्वीर ले रहे हैं आप अपना काम दिखाएं लेकि उन लोगों की तस्वीरें ना दें जिनको आप जिनकी मदद कर रहे हैं हैल्ब कर रहे है उन लोगों लैंद ऐसे erwबे है आज कल यह भी है ना कि आप तस्वीरें नी निकालेंगे तो कहने नहीं कि पैसे पंड पैसे कहां गया को यह होता है कुछ मजबूर लोग होते हैं अपनी दस्वीर बता देंगे या अपनी चीज़ लगा लिए कुछ लोगो अपनी थिंकिंग जो है वा नागेटिव बना लिए अगर आम नई दोगे तो बोलेंगे कि ये लोग तो कोई काम ही नहीं करते हैं बिल्कुल और आपका काम नजर नहीं आएगा आपकी देते हैं कुछ जो है थोड़ा सा मजबूरी में दे देते हैं लोग जरूरी है आज कल कि आप दे दे तस्वीरें वरना आप पे शक करेंगे कि आपने कुछ किया ही नहीं ये बात भी हम सोचते हैं कि अच्छा है हम दे दे तस्वीरें वरना पे शक करेंगे कि हम काम नहीं क एक्स्रा मतब बच्चों को वा सिकाते हैं और एक हमारे गौर्णमेट स्कूल हो गया हमें कुछ पढ़ाई नहीं है तो मेरपुर खास में भी ऐसे ही है अब वहां पर क्या मसला है कि वहां पर जो है बाइस कोलिज जो है दो ही है और गर्रस कोलिज सिर्फ एक है अब अब हमारे पर इंड्रोंडमेंट न titles नी मिलती क्योए क्योंके कॉलिज की कॉलिज की मॉह की है एक कॉलीज है शाब दूलती कॉलीज जो के फात्मा जिनाना इसका आई थिंग इसका इनॉगरेशन कियता और वो कॉलीज है वहाँ पर अभी ये इशू जो है ये रेज हुआ था कि महाँ पर इंरॉल्मेंट नहीं हो रही थी बच्चे जादा हो गया थे सिटिंग अरेंजमेंट कम था टीचर स्टाफ कम था तो ये प्रॉब्लम साथी है अच्छा ब्रेक हैं हमारे पास को लिए राज च्के मां मिर्पुर खास से स्कूल अनी आवाले और तालीमी नजामें आवाले गब जन गया चिक्का प्रॉब्लम बैगए कि कर गे मज़नी शाहर ही ये तहा ये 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 इस ते तो चिक्का प्रॉब्लम भीते क्या झाले करें जिक हैं जिक्ट प्रॉब्लम भीते क KIM